Hello everyone, welcome to my channel Keep It Simple But Significant. I am your host Shashi. Let us start today's discussion. अगर वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो कमेंट सेक्शन में लिंक दिया हुआ है, आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। Arrange the following tributaries of river Indus from north to south. North से साउथ को लगाना है, इंडस रिवर की ट्रिब्यूटरीज बतानी है। इंडस रिवर ओरिजिनेट कहाँ से करती है? ये मानसरोवर लेक से, जो तिब्बतन प्लेटू में है, वहाँ से ये ओरिजिनेट करती है। इसकी ट्रिब्यूटरीज है इंडस, झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास, सतलज, ये सारी इंडस रिवर की ट्रिब्यूटरीज हैं। और इनको नॉर्थ से साउथ में लगाना है तो सबसे पहले कौन सा आएगा? सबसे पहले आएगा झेलम। सबसे पहले यहाँ झेलम है, झेलम तीसरे नंबर पे है। झेलम के बाद चेनाब, चेनाब चौथे नंबर पे है। फिर उसके बाद रावी दूसरे नंबर पे है। फिर रावी के बाद ब्यास, इसमें ब्यास नहीं दिया है। फिर सतलज। तीन चार दो एक, answer is C, answer is C. Which of the following is the highest motorable pass of India? Highest motorable pass India का कौन सा है? ये खारदुंग ला पास है, ये रहा आपका Khardung La pass. Answer is A. Highest motorable pass है इंडिया का और ये ज्वाइन करता है लेह को सियाचिन से। और कितने एलिवेशन पे है? ये छः हज़ार की एलिवेशन पे है, मतलब समुद्र तल से इसकी ऊंचाई छः हज़ार पे है। Where on earth is located the Sirohi point? Sirohi point कहाँ पे लोकेटेड है? तो सिरोही कौन थे? ये गिरिराज सिंह सिरोही एक फर्स्ट इंडियन थे जिन्होंने अपने कदम अंटार्कटिका पे रखे थे। तो सिरोही कहाँ है? अंटार्कटिका में है। As a part of a research team ये uh, इन्होंने अपने कदम अंटार्कटिका में रखे थे। Okay, The permanent seismological observatory has been installed at which among the following places in India? Permanent seismological observatory install किया गया है किस स्टेट में? तो ये लातूर में, महाराष्ट्र में किया गया है। ओके, फर्स्ट है ये इंडिया में और इसको इस्टेब्लिश किया गया इन दिसंबर 1898 में। Okay, which among the following statements is correct about isothermal lines? Isothermal lines क्या होती हैं? तो ये हैं they join places of equal temperature. Answer is C, they join places of equal temperature. Equal temperature जो होता है वो आइसोथर्मल लाइंस होती हैं।
Mascarene plateau is located in which among the following ocean? किस ओशन में है मस्करेन प्लेटू? तो ये इंडियन ओशन में है। ये रहा Mascarene island. Okay, Mascarene plateau is the second largest under sea plate. Okay, under sea plateau है जो मस्करेन प्लेटू है। ओके, और ये किससे बना हुआ हुआ है? ये ग्रेनाइट से बना हुआ हुआ है। The Antrim coast is located in which among the following countries? Antrim coast located कहाँ है? तो ये लोकेटेड है आयरलैंड में। आंसर इज डी। ओके, और ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का पार्ट भी है। In which of the following cities one can never see the sunshine overhead at noon? कौन सी सिटी है जिसमें कोई भी ओवरहेड मून, नून में सनशाइन नहीं देख सकता ओवरहेड पे? तो ये दिल्ली है। Okay, Delhi is slightly away from the equator, so sun is slightly tilted from being overhead. Okay, और ये जो मुंबई, चेन्नई, विशाखापट्टनम है ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के साउथ में पड़ता है और दिल्ली नॉर्थ में पड़ता है, इस वजह से ये होता है। Which among the following is a galaxy? कौन सा इसमें गैलेक्सी है? तो ये है एंड्रोमेडा। आंसर इज डी। ये गैलेक्सी है, इसको और किस नाम से जाना जाता है? इसको एम थर्टी वन के नाम से ना जाना जाता है, मेसियर थर्टी वन के नाम से जाना जाता है, या N G C two two four के नाम से भी जाना जा सकता है इसको। ओके, और ओरिजिनली इसको एंड्रोमेडा नेबुला के नाम से जाना जाता है। और ये दो सौ दो दशमलव पाँच मिलियन लाइट ईयर्स अर्थ से दो दशमलव पाँच मिलियन लाइट ईयर्स दूर है और नियरेस्ट मेजर गैलेक्सी है मिल्की वे की। Which among the following is the world's northernmost capital of a sovereign state? किसी सॉवरेन स्टेट की नॉर्दर्न मोस्ट कैपिटल कौन सी है? तो ये है रेक्जाविक। आंसर इज ए। और ये कैपिटल किसकी है? आइसलैंड की। ओके, वर्ल्ड की नॉर्दर्न मोस्ट कैपिटल है। The term isopycnic is mostly close defined by which among the following? तो आइसोपाइक्निक क्या होता है? तो ये है two liquids with same density. Answer is C. दो लिक्विड जब सेम डेंसिटी के होते हैं तो उसको आइसोपिक्निक कहा जाता है।
Which of the following statement with reference to jet stream, jet stream के लिए स्टेटमेंट देखनी है, चलिए देखते हैं। They are winds of upper air circulation that blow from west to east. Yes, ये अपर एयर सर्कुलेशन होते हैं, वेस्ट टू ईस्ट बहते हैं, ये बिल्कुल ठीक है। Their pattern can be altered by the presence of high mountain and highlands on the earth surface. Yes, इनका, अ, अल्टर किया जा सकता है इनके पैटर्न को, तो ये भी ठीक है। They do not exercise any influence over the weather condition. देखिए वेदर कंडीशन पर इन्फ्लुएंस करता है, ये हमारे जो इंडिया का विंटर वेदर है उसको प्रभावित करता है, तो ये तो गलत हो गया। तो इसमें पूछ रहा है करेक्ट आंसर, आंसर है 1 and 2 only, answer is 3, answer is A, sorry answer is A. Which among the following river flow into the Caspian Sea? Caspian Sea में कौन सी फ्लो होती है? तो ये रिवर है आपकी Volga and Ural, Volga Ural और एक रिवर है तेरेक, ये हो जाती हैं कैस्पियन सी में, Volga river and Terek. Answer is 1 and 2। Okay, Danube river किस में जाती हैं? ये जाती है ब्लैक सी में। Okay, Danube river Black Sea में, वोल्गा यूराल एंड एक रिवर है तेरेक, ये जाती है कैस्पियन सी में। Consider the following ocean currents. Ocean currents देखनी है कौन कौन सी, इसमें पूछ रहा है कौन सी है cold ocean current. Cold ocean current कौन कौन सी है, तो चलिए देखते हैं। North Atlantic drift, North Atlantic drift जो है ये एक वार्म करंट है। ओके, ये रहा नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट, तो ये एक वार्म करंट है। ओयाशियो करंट कहाँ है? ओयाशियो यहाँ है, ये रशिया के पास, और ये एक कोल्ड करंट है। कैनरीज, कैनरीज आपका देखिए यहाँ पे है, ये अफ्रीका के पास कैनरीज है, ये एक कोल्ड करंट है। कैलिफोर्निया करंट देखिए, कैलिफोर्निया, कैलिफोर्निया यहाँ पे है, इधर साइड मैक्सिको के पास, और ये एक कोल्ड करंट है। कोल्ड और वार्म करंट कैसे जानते हैं आप? वार्म करंट वो होती है जो इक्वेटर से पोल की तरफ चलती है, इक्वेटर से पोल की तरफ चलेगी तो वार्म करंट है, और पोल से इक्वेटर की तरफ आएगी तो वो कोल्ड करंट होती है। ओके, तो इसमें कोल्ड करंट पूछ रहा है कौन कौन सी है, 2, 3 and 4। Answer is D, answer is D.
Along which of the following plate boundaries the crust is destroyed? Crust किससे डिस्ट्रॉय होती है पूछ रहा है, तो किससे डिस्ट्रॉय होती है क्रस्ट? क्रस्ट डिस्ट्रॉय होती है कन्वर्ज-, कन्वर्जेंट बाउंड्री से। आंसर इज ए। ये रही डाइवर्जेंट बाउंड्री। डाइवर्जेंट बाउंड्री में क्या होता है, जो प्लेट्स होती हैं एक दूसरे से दूर दूर जाती हैं, कन्वर्जेंट्स में एक दूसरे में मिल जाती हैं, मतलब एक ऐसे आ रही है, एक इसी में अंदर घुसती चली जाएगी। ओके, तो इससे क्रस्ट डिस्ट्रॉय होती है। ट्रांसफॉर्म बाउंड्री में एक इधर चली जाती है, एक इधर चली जाती है। ओके, तो क्रस्ट डिस्ट्रॉय किसमें होती है, कन्वर्जेंट में। So answer is one only. In India the term Akal, Trikal, Jalkal are related to. अकाल का मतलब क्या होता है? अकाल का मतलब होता है स्कार्सिटी ऑफ फूड ग्रेन, ये फ्रूट ग्रेन की बात होती है इसमें। त्रिकाल का मतलब होता है फॉडर, जब पशुओं का चारा ख़त्म होने लगता है। और जलकाल का मतलब होता है shortage of water, shortage of water. Scarcity, scarcity of food grain अकाल, त्रिकाल फॉडर, स्कार्सिटी ऑफ फॉडर, और जलकाल शॉर्टेज ऑफ वाटर। तो ये सारे संबंधित होते हैं ड्रॉट से। आंसर इज ए, सूखा जो होता है उसी से ये संबंधित हैं। Which among the following are main components of soil? Soil के मेन कंपोनेंट्स इनमें से कौन-कौन से हैं? तो देखिए humus, water, air, mineral particles, ये सारे ही सॉइल्स के पार्ट होते हैं, मिट्टी के ये सारे अभिन्न अंग हैं। So the answer is B, 1 2 3 and 4, सारे के सारे ही हैं। Which of the following statements are of intertropical convergent zone? ये इम्पैक्ट करते हैं, मतलब कौ-, कौन सा स्टेटमेंट है जो करेक्ट है इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंट जोन के लिए? सॉरी, करेक्ट स्टेटमेंट पूछ रहा है इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंट जोन के लिए, तो ये है, सॉरी स्टेटमेंट गलत है, it is a low passes, it is a low pass passes located at the equator where trade winds converge. ये विंड है, ओके, लो पैसेज है और equator where trade wind converge, ये बिल्कुल ठीक है। In this, in this new air tends to descend, ऐसा कुछ नहीं होता, कोई, अ, एयर डिसेंट नहीं होती, ये गलत है। In July, It is located around 27, uh, north, uh, 25 degree north latitude. 27 से 25 डिग्री नॉर्थ में जुलाई में ये होता है, ये बिल्कुल ठीक है। So the answer is 1 and 3। Okay, answer है 1 एंड 3, आंसर है C. With reference to El Nino, which of the following statements is are correct? ये स्टेटमेंट है, okay, statement is are correct. It leads to increase in the temperature of water on the Peruvian coast. Peruvian coast में इंक्रीज कर देता है वाटर का टेम्परेचर, ये बिल्कुल ठीक है। Okay, it results in an increase in amount of plankton in the eastern Pacific Ocean. ऐसा कुछ नहीं करता, जब वाटर का टेम्परेचर इधर साइड बढ़ जाएगा तो यहाँ प्लैंकटन कैसे होगा, तो ये बिल्कुल गलत है। It can delay in the onset of south west monsoon in India. El Nino जब भी आता है तो हमारे यहाँ डिले होता है मानसून में, ये बिल्कुल ठीक है। So the answer is 1 and 3, answer is C. With reference to dawn and twilight consider the following statement. Dawn and twilight के लिए स्टेटमेंट देखनी है, चलिए देखते हैं। It occurs when the sun is below the horizon. Yes, जब सन हॉरिजन बिलो होता है तो ये आता है, ये बिल्कुल ठीक है। Their time duration decreases as one moves from pole to equator. Pole से इक्वेटर की तरफ जब बढ़ता है तो इसका टाइम ड्यूरेशन डिक्रीज होता है, ये बिल्कुल ठीक है, दोनों के दोनों ठीक है। So the answer is C. Which among the following is are the feature of Himalayan river? Himalayan rivers के फीचर्स देखना है कौन कौन से हैं। Rivers with fixed courses and well adjusted valley. Fixed course किसी रिवर का नहीं है इसमें, तो ये गलत है। Perennial river receiving water from glacier, साल भर बहने वाली नदियां हैं, ग्लेशियर से अपना पा, पानी प्राप्त करती हैं, बिल्कुल ठीक है। Young river with large basin, yes, रंग यंग रिवर्स हैं और लार्ज बेसिन्स हैं, जैसे गंगा देख लीजिए और इसका बेसिन्स देख लीजिए कितना बड़ा है। ओके, ठीक है, तो इसमें कौन सा करेक्ट है? 2 and 3 are correct, answer is B. That's all for today. If you like my video, please do like, comment, share and subscribe. Thank you.